अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Champion Learnings. मैं हूं Usman Shahzad और आज हम बात करेंगे करेज के बारे में। करेज का बेसिकली मतलब यह है कि आप फियर को कंट्रोल करो। ऐसा नहीं कि आपके अंदर फियर का इमोशन आए ही ना, आप उसको कंट्रोल कर सको जब भी कोई डेंजरस सिचुएशन हो या कोई अनप्लेजेंट सिचुएशन हो उसमें। अब दो तरह का करेज एग्जिस्ट करता है दुनिया में, एक होता है फिजिकल करेज और एक होता है इमोशनल करेज। फिजिकल करेज क्या होता है? आपके अपने अंदर फिजिकल लिमिटेशंस को ओवरकम करने में का कितना कितना आप कंट्रोल कर सकते हो अपने डर को फिजिकल उसके लिए। और इमोशनल है कि आप माइंड के लेवल पे किस हद तक रिस्क ले सकते हो और किस हद तक फियर को कंट्रोल कर सकते हो। अब ये चीज़ जो है ये रिसर्च में प्रूव हुई है कि जब भी आप अपने इमोशंस को सप्रेस करते हो या उनको रोकते हो तो वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं। इसी तरह फियर भी एक ऐसा ही इमोशन है जो हमें कॉन्कर कर लेता है। जब भी आपको डर लगता है तो आपका माइंड आप अपनी नेचुरल स्टेट में नहीं रहता, वो काम करना बहुत हद तक कम हो जाता है उसका। तो अब इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन एक्चुअल में यह है कि आपको फियर को कॉन्कर करना होगा। अब आप कॉन्कर कैसे करोगे? सारी सिचुएशन को आपको एक पीस ऑफ पेपर पे लिखना है और फिर उसको देखना है एक्चुअल में, क्योंकि थॉट के लेवल पे क्या होता है, हम कंफ्यूज रहते हैं। डिफरेंट एक चेन चलती रहती है थॉट्स की, हमें समझ ही नहीं आती कि एक्चुअल में क्या हो रहा है। जब आप पेपर पे लिखते हो तो आपको पूरी तरह से क्लैरिटी आती है और उस फियर को आपको यूज करना है उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में और अपने आप को मोटिवेट करने में कि हाँ यार मुझे डर इसीलिए लग रहा है क्योंकि ये कंफर्ट जोन नहीं है, तो मुझे इसको ओवरकम करना ही है चाहे कुछ भी हो जाए। अब फियर आपके अंदर किसी भी तरह का आ सकता है, वो सक्सेस फेलियर को लेके आ सकता है, वो आपकी कोई अपनी कमजोरी को लेके आ सकता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन आपको कभी भी उसको अपने माइंड को कॉन्कर नहीं करने देना, बल्कि उसको कॉन्कर करना है आपने। अब पेपर पे लिखने से एक और फायदा भी हो गया कि आपने प्लान कर लिया, आपने उस चीज़ को समझ लिया और आपने अब एक रोड मैप बना लिया जिसके हिसाब से आप चल सकते हो। तो आपने एक तरह से मैथमेटिकल सोल्यूशन निकाल दिया, तो उससे आपके अंदर बहुत कॉन्फिडेंस आएगा और फियर बहुत हद तक आप ओवरकम कर सकते हो इस तरीके को यूज़ करके। अब एक्चुअल में अगर आपके अंदर करेज होता है ना, तो आपको चीज़ें लूज़ होने का भी डर नहीं होता जो आपके पास एक्चुअल में अभी है, चाहे फाइनेंशियल लेवल पे हो, चाहे वैसे कुछ हो, चाहे कोई स्किल लेवल पे हो। आपको ये होता है कि अगर ये चीज़ मैंने लूज़ भी कर दी तो मैं दोबारा इसको रीबिल्ड कर सकता हूँ। जैसे कोई बिजनेस है तो आपका बिजनेस फॉर एग्जांपल बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत प्रॉफिटेबल है, अच्छा खासा आप कमा रहे हो उससे, लेकिन वो बंद भी तो हो सकता है ना।
लेकिन अगर आपके अंदर करेज है तो आप वो दोबारा पूरा का पूरा बिजनेस दोबारा खड़ा कर लोगे थोड़े ही टाइम के अंदर अंदर। एक जो करेज है कि आप कंट्रोल कर सको फियर को, ये चीज़ एक्शन लेने से भी आती। अगर आप ऐसे ही बगैर कुछ एक्शन लिए बैठते रहोगे और सोचते रहोगे तो आप हमेशा डरे रहोगे। अगर आपको डर को ओवरकम करना है तो आपको एक्शन लेना होगा। तो ऐसा ऐसा एक्शन लोगे तो हो सकता है अप्रिसिएशन मिले, हो सकता है आपको खुद कुछ नजर आए, तो आहिस्ता आहिस्ता आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा और जितना कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा तो उस चीज़ में सक्सेसफुल होने के चांसेस और बढ़ते जाएंगे। एक सच बोलने में भी बहुत करेज चाहिए होता है। दूसरों की तो बात की बात है, अपने आप से ही सच बोलना हो ना तो बहुत हिम्मत चाहिए होती है आपको, अपनी वीकनेसेस को एक्सेप्ट करना और फिर उनको ओवरकम करना, इसमें बहुत स्ट्रेंथ चाहिए। और दूसरों के सामने भी इवन अपनी वीकनेसेस को लाना, अपने अंदर के बुरे पॉइंट्स को लाना, उनके बारे में उनको ऑनेस्ट ओपिनियन देना किसी भी चीज़ के बारे में, बहुत मुश्किल काम है। बहुत स्ट्रेंथ चाहिए इसके लिए, बड़ा जिगरा चाहिए किसी को सच बोलने के लिए। नेपोलियन बोनापार्ट का एक बहुत ही कमाल का कोट भी है इससे related, courage isn't the strength to go on, it is going on when you don't have strength. इसका मतलब यह है कि जिंदगी में हमेशा ऐसा नहीं होगा कि हमारे दिन अच्छे ही होंगे, कई बारी बहुत बैड फेजेस भी आएंगे, बहुत बुरे दिन भी आएंगे, लेकिन अगर आप तब भी मूव कर सकते हो, आप आगे जिंदगी में चल सकते हो, आप अपने काम को जारी रख सकते हो, तो फिर आप बिल्कुल निडर हो चुके हो अब, और आपके लिए अब कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप कुछ भी अचीव कर सकते हो जिंदगी में। आप दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल लोग देखते हो उनमें कुछ ना कुछ सेंस ऑफ करेज तो होता ही है। मतलब किसी भी लेवल पे हो, उनकी रिस्क टेकिंग एबिलिटीज अलग अलग हो सकती हैं। कोई किसी, कोई फाइनेंशियल रिस्क बहुत ज़्यादा ले लेता है, कोई टाइम के लेवल पे रिस्क लेता है। अब वो डिफरेंट होता है सबके लिए, लेकिन जो भी लेता है वो सक्सेसफुल हो जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ जगह पे रुकना होता है, कुछ नहीं करना होता, वो लोग फिर भी नहीं रुकते और करते रहते हैं, क्योंकि उनके अंदर करेज होता है आगे बढ़ने का। ज़िंदगी का एक्चुअल में मतलब ही यह है कि आप चलते रहो आगे, क्योंकि अगर आप रुक गए हो तो इसका मतलब है फिर आप डेड हो। ज़ोर ज़ोर से बोलना, ज़ोर ज़ोर से चीखना, ये एक्चुअल में करेज नहीं है। अब मैं किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ कि जब कोई आपको बुरा बोले तो आप उसको आगे से चीख रहे हो, गुस्सा दिखा रहे हो, फ्रस्ट्रेशन अपनी निकाल रहे हो, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। एक्चुअल करेज पता क्या है? Silence. Silence is the loudest scream, ये कहते हैं। तो साइलेंस जो है ना, उसके लिए बहुत करेज चाहिए होता है अंदर, क्योंकि गुस्सा तो हर बंदा ही कर सकता है, लेकिन जो उसको कंट्रोल कर सकता है वो वाकई निडर इंसान है। एक्चुअल जो बहादुरी है ना, वो चुप रहने में है।
फॉर एग्जाम्पल आप कोई काम कर रहे हो और लोग आपको उसके बारे में उल्टा बोल रहे हैं, तो अगर आप चुप रहते हो और अपना काम करते हो तो एक टाइम के बाद तो आपका काम बोलेगा ना, आपको तो बोलने की ज़रूरत नहीं है। आप आज के टाइम में देख लो, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट हैं, एल्बर्ट आइंस्टाइन, न्यूटन, आज भी उनकी बातें होती हैं, आज भी हम उनसे सीखते हैं, हालांकि वो ज़िंदा नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका काम बोलता है ना। जिस भी तरीके से आपने अपने आप को एक्सप्रेस किया वो खुद ब खुद अपने आप में बोलेगा एक दिन। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हो कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो टैलेंटेड नहीं हैं, जिनके पास प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं है, जो मतलब उस लेवल का रिस्क नहीं ले सकते, लेकिन फिर भी उनमें करेज होता है और वो आगे बढ़ते ही रहते हैं, तो वो सक्सेसफुल हो जाते हैं। वो एक टाइम के बाद टैलेंट को भी ओवरकम कर देते हैं। तो करेज वाकई बहुत ही कमाल की क्वालिटी है अगर किसी इंसान में हो तो। और जो लोग वाकई एक्चुअल में बहादुर होते हैं ना, उनके लिए क्या होता है कि डू और डाई होता है। वो कश्तियाँ जला के लड़ते हैं सारी, मतलब वो ज़िंदगी की जो भी जंग हो, चाहे वो बिजनेस हो सकता है, चाहे वो किसी भी तरह की मतलब वॉर है, वो उसमें पूरी तरह ऑल इन, पूरी तरह डूब के लड़ते हैं। ये बात जेफ बेजोस ने भी की थी अपने एक इंटरव्यू में। तो उनका एक्चुअल में उनका कहना ये था कि plan B should be to make plan A work. अब अमेज़ॉन जो है वो वाकई दुनिया की टॉप कंपनीज में से एक है, उसमें वाकई प्रेशर होता होगा, लेकिन जेफ बेजोस का ये है कि वो फैसला करने से पहले सोचते हैं, उसके बाद नहीं सोचते। जब एक बारी फैसला कर लिया तो अब प्लान बी कोई नहीं आएगा बीच में। तो व्यूअर्स, I hope इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वाकई सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।